अब री माहौल तो भईया पपू जादव का है पपू जादव के जी और देंगे और दिलवाएंगे भी उनको जी उनका काम ये था कि हम लोग का गरीबों का मसीहा है वो अगर फोन कर देंगे कि भईया हमारा फलना डॉक्टर ने एक लाग रुपय मांग रहा है फलना अपर वाजे तक नहीं आया ना हम से मुलाकात किया हम किस बिना पर उनको भोट दें अलग रहा है इस पार पूर्णिया में किसका जलवा है किस मुदे पर भोट दे रहे हैं पपू जादव के का है वक्त हम पूर्णिया लोग सभा छेत्र में हैं और रामबाद शोग के पास हैं लोगों का मिजाद जानने हैं क्योंकि जादा वक्त नहीं है आज 24 तारिक है और 26 तारिक को पूर्णिया में भोट होगा और तीन उमिद्वार यहां से हैं पपू यादो निर्दलिये हैं एंडिये से संतोस कुस्वा और महागटवंधन से बीमा भारती है तो सीधा लोगो से हम जानने की कोशिश करते हैं क्या कर पूर्णिया के लोगों के बीच क्या मिजाद है क्या लग रहा है इस बार पूर्णिया में किसका जलबा है और देंगे और दिलवाएंगे वी उनको दिलाएंगे भी जी उनका काम ये था कि हम लोग का गरीबों का मसीहा है वो अगर फोन कर देंगे कि भाईया हमारा फलना डॉक्टर ने एक लाग रुपए मांग रहा है फलना अपरेशन में बहला कि ठीक है तुम ही रुको मैं आ रहा हूं वो आगर के वो चहां लाग कुर्बया होता है वह 30,000 में 40,000 में काम करवा देता है आज संतोष कुस्वा जो है आज तक मेरे दर्वाजे तक नहीं आया ना हम से मुलाकात किया हम किस बिना पर उनको भोट दें दस साल में को बार ने एक बार भी नहीं आज मेरा पपू जादब दर्वाजे पर जाकर कर करता है तकना दस्तक देता है आते हैं पॉठ वीदियो बना कि उसका रखे है घाउंख का लंशा आदमी तूरा इसका नहीं बहुत करता है पहाँ剛剛 मेरा देखने और यहीं स्मतलब स्टेत पुर्णिया में कि पुर्णिया के जनता के वी जाकर उनसे पता कर रहे हैं कि आखिर पुर्णिया में किसका महल है और पुर्णिया की जनता है इस वार किस मुद्दे पर भोट कर रही है लगतार एक अपडेट देना भी हारेक सोच पर बने रहे हैं धन्यवाद